Hello दोस्तों, नमस्ते, welcome back to our channel. मैं हूं श्रीजा। आज इस वीडियो में aragaja का बारे में जानते हैं। नंबर वन aragaja करके आपको मार्केट में ये अवेलेबल है, तो इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास है मैं जानती हूँ, तो वो सब मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। और इसको कैसे यूज करते हैं और ये कैसे तैयार होते हैं और हम लोग इसको यूज करने से कैसे फल मिलते हैं, ये सब इस वीडियो में मैं बोलने वाली हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस aragaja को शिव जी के मंदिर में उपयोग करते हैं और ये aragaja काजल का तरह रहता है और ये बहुत खुशबूदार होते हैं। इस aragaja का साथ कुछ खुशबूदार जड़ी बूटियों का मिला के तैयार करते हैं। इस aragaja में उपयोग करने वाला सामग्री हरा कपूर, भीमसेन का कपूर भी बोलते हैं इसको, और इसके साथ वेटिवेरू करके एक रूट्स भी मिलता है सूखा वाला, उसके साथ जवाधु और Punugu और जायफल, जावित्री और कुछ खुशबूदार जड़ी बूटियों को मिला के बनाते हैं। तो इसको बहुत प्रोसेस करने के बाद ये काजल का तरह तैयार होते हैं। इस aragaja को शिवजी का मंदिर में और कालभैरव के मंदिर में अभिषेक के समय में उपयोग किया जाता है। शिवजी का मंदिर जाते वक्त puja samagri के साथ इस aragaja को भी देने से हजार बार ज़्यादा फल मिलती है, शास्त्र में बोला जाता है। इसको खुद के लिए भी धारण कर सकते हैं, अपना लिए और भगवान के लिए उपयोग करना चाहते तो भगवान के लिए अलग, अपना लिए अलग रखना जरूरी है। इसको इसको पूजा रूम में रख के यूज़ कर सकते हैं या अपने अलमारी में भी रख के यूज़ कर सकते हैं। इसको धारण करने का जो विधि होते हैं को सीधा अपने अपने आईब्रोज के बीच में लगा सकते हैं, मतलब जो आज्ञा चक्र होता है वहाँ लगाना होता है, धारण करना होता है। इसको लगाने से मन में अगर नकारात्मकता मतलब नेगेटिवनेस रहते तो इसको लगाने के बाद मन में से अच्छा सकारात्मकता मतलब पॉजिटिवनेस स्पंदन मिलती है। में ऐसा लगता है कि अपने आप पे बहुत कॉन्फिडेंस बढ़ाते हैं और इसको छोटा बच्चन से लेके बड़ों तक धारण कर सकते हैं। और इसको लगाने से जो भी अगर किसी को भी ऐसा लगता है मन में कि मैं थोड़ा कमज़ोर हो गया है तो या ये थोड़ी ये कमज़ोर हो गए हैं, हो गया है या हो गए हैं हो, तो उन लोग ज़रूर इसको लगाने से फल ज़रूर मिलते हैं और उन अपने आप को कॉन्फिडेंस बढ़ाती है। कॉलेज जाने बच्चे होते हैं और उनको भी इसको लगाने से अपने आप को कॉन्फिडेंस आता है और अपने काम पे बहुत ध्यान लगाते हैं। और एक बात है, इसको ये दृष्टि के लिए भी बहुत यूज़फुल होते हैं, मतलब नज़र के लिए आप लगाने से नज़र भी आपको नहीं लगते हैं। इस जो aragaja का जो खुशबू से मन में बहुत शांति मिलती है। इस aragaja को खाली इस aragaja को खाली शिव जी और कालभैरव के नहीं, अपनी जो घर की कुल देवता होते हैं उनको भी लगा सकते हैं। और aragaja को कुल देवता puja में भी उपयोग करने से बहुत फल मिलते हैं। आईने कुल देवता के puja में सारा सामग्री के साथ इस aragaja को भी धारण या चढ़ाने से घर कुल देवता हमारा घर में एक निश्चित निवास रहते हैं। इस aragaja को उतना शक्ति रहते हैं। तो हम लोगों ने कितनी भी puja करने दीजिए, पर कुल देवता की कृपा के बिना कोई भी puja फलदान नहीं होते हैं। शनि के प्रभाव को कम करने के लिए कुल देवता की कृपा अवश्य होनी चाहिए। इसलिए इस कुल देवता की कृपा पाने के लिए इसलिए इस कुल देवता की कृपा पाने के लिए आपको अधिक याद करना चाहिए। धारण करते समय मन में काल भैरवा से अपने रक्षा के लिए कहकर पूजा रूम में इसको धारण करना चाहिए। इसको धारण करने का समय भी होते हैं, सुबह के नौ बजे से लेकर दस बजे के बीच में आप इसको धारण करना चाहिए। और इसको धारण करने का भी मैं बता दिया है कि दोनों बाहों के बीच में इसको लगाना है, दो धारण करना है। अगर बग और ये इसको नज़र के लिए भी यूज कर सकते हैं। और आपकी जो भी काम सफलता होना है, जो बड़ा बड़ा काम आपको अगर सफलता होना है, इस लगातार करना चाहिए। जो भी करना है आप थोड़ा आ, वक्त लगाना चाहिए, थोड़ा समय देना चाहिए, तभी आपको फल मिलेंगे। जो, जो भी करेंगे तो विश्वास से करेंगे तो ज़रूर वो काम सफलता होगी। अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी आ, कुछ ऐसा वर्ड्स समझ नहीं आया तो प्लीज़ हमको कमेंट कीजिए, ज़रूर मैं रिप्लाई दूंगी। अगर जो भी डाउट्स है और भी इसके बारे में प्लीज़ आप जानने के लिए कमेंट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्त परिवार को इस वीडियो को शेयर शेयर कीजिए और जिनको ज़्यादा ज़रूरी है उनको ज़रूर शेयर कीजिए। और यदि हमारा चैनल को पहले बार देखते हुए अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो अब तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।